बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्त ने कमेंट किया था, भाई हमने देसी मुर्गियाँ रखनी है और उसी के बारे में आप कुछ बताएँ, हम ताज वाली मुर्गियाँ रखें या बग़ैर ताज की मुर्गियाँ रखें। तो आप ताज वाली मुर्गियाँ रख सकते हो और बग़ैर ताज वाली भी मुर्गियाँ रख सकते हो, अंडे दोनों बराबर देती हैं। और दूस, दूसरी बात उसने कही, भाई हम कुड़क किस मुर्गी को कर सकते हैं, जैसे आपकी मुर्गियाँ कुड़क होती हैं। तो समझ लो अगर आप देसी हो सीखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को लाइक करें और वीडियो हम जो भी डालें आप एंड तक देखें, ताकि जो हम देसी मुर्गी की वीडियो डालें तो आप तक पहुंच सके और उनमें से आपको फ़ायदा मिले। वीडियो आप एक मिनट देखो या दो मिनट देखो, लेकिन वीडियो देखो सही तो आपको पता लगेगा। ऐसे नहीं सोचना भाई कैसे वीडियो बना रहा है, भाई एडिटिंग नहीं करा। एडिटिंग करने की कोई ज़रूरत हमें नहीं पड़ती, क्योंकि हम इसलिए न्यू वीडियो बनाते हैं। हम मुर्गियों का जो रुख है हर दिन का चेक करते हैं, इसी आज इस मुर्गी का क्या चल रहा है और इस मुर्गी में क्या है आज। अगर आप ये पहचान रखते हो तो हर दिन जो मुर्गी का मूड चेंज होता है। अगर आप पूरी मालूमात मुर्गी की कर लेते हो और उसका जो मूड है वो आप समझ सकते हो तो उसी जगह आपको समझ में आ जाएगी, उसी वक्त आप उसको कुड़क कर सकते हैं। फिर भी आपको समझ में ना आए, फिर भी एक घंटा दो घंटा आप चेयर लगा के बैठे रहो, अपनी मुर्गियों का समझें। अभी इसको अपना जहन जो है आपको उसी तरफ करना है, इसकी इस मुर्गी के जहन में क्या चल रहा है वो आपको समझना है। अगर वो आपको समझ में नहीं आता, उसको गौर करें और उसके ऊपर आप फोकस करें, उस पर आप ज़रूर उस मुर्गी को आप कुड़क कर सकते हैं। थोड़ा सा आपको तवज्जो का ज़रूरत है। तवज्जो के बाद इंशाअल्लाह ताला आपकी इसी तरीके से हो जाएंगी। और दूसरी बात ये होती है, ताज के ऊपर क्या होना चाहिए, तो ताज होना चाहिए या नहीं होना चाहिए।
अंडे तो दोनों ही बराबर देंगी, लेकिन सबसे वो बेस्ट मुर्गी है, वो भी आप ले सकते हो। वो उसमें चीज़ें क्या देखनी है आपको। और भाई ने दूसरी बात कही, भाई हमारी देसी मुर्गियों की जो टांगे हैं वो ब्लैक हैं, कुछ के ब्लैक भी हो सकती हैं और वाइट भी हो सकती हैं। उसने बोला हमारी जो देसी मुर्गी उसके जो टेल है वो बिल्कुल वाइट कलर की है। हो सकती है मुर्गी है किसी कलर के भी हो सकती है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं होती, क्यों मैं इसमें अंदर बहुत सारे कलर आते हैं। उसके अलावा आपको ये मुर्गी रखनी है, जो अच्छी मुर्गी आपको लगे इसको हम समझ सकते हैं और इस पर हम मुर्गियों पे काम कर सकते हैं, वो मुर्गी आप रखें, ताकि आपको वो मुर्गी खुद बताएगी एक दिन आप उससे कितने अंडे ले सकते हो, कितने अंडों के बाद आप उसको Kudak कर सकते हो। सबसे पहली बार आप उसको खाने में क्या दे रहे हो और जगह कौन सी आपने बिठाई है, जगह सेपरेट है या छोटी है या बड़ी है, जहाँ वो खुले आसमान के नीचे हैं या वो घूम रही हैं आज़ादी से, तो फिर तो आप उन मुर्गियों को कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि खुले में जो रहती हैं वो मुर्गियाँ आप Kudak नहीं कर सकते, वो मुर्गियाँ आप Kudak नहीं कर सकते। अगर किसी खुडे या दड़बे में आपने उसको रखा हुआ है देसी को, तो उनको आप Kudak कर सकते हैं। उसके अलावा ज़रूरी चीज़ क्या होती है देसी मुर्गी में, ये भी मैं आपको बताऊंगा, अगर आप रखना चाहते हो तो। अगली वीडियो में मिलते हैं।